हरे कृष्णा। आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है एक बार फिर आपके पसंदीदा शो और मेरे भी पसंदीदा show Women In Krishna Consciousness के एक बिल्कुल नए एपिसोड, एक बिल्कुल नई कड़ी में। जो लोग आज हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो रेगुलरली हमारे साथ जुड़ते हैं, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोगों का मैं पूरे दिल से स्वागत करती हूँ। शो स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा लेट होने के लिए क्षमा चाहती हूँ। कई बार कुछ टेक्निकल एरर्स के कारण हमें थोड़ा सा लेट हो जाता है, लेकिन वो कहते हैं ना, गुड थिंग्स टेक टाइम, यही कहकर आप अपने आप को दिलासा दिला दीजिए। अ, दर्शकों, Women In Krishna Consciousness के इस सेशन में आज हम एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पर बात करने वाले हैं, एक बहुत ही प्रैक्टिकल टॉपिक पर बात करने वाले हैं और हम कोशिश करेंगे कि हम इस टॉपिक पर हर एंगल से बात कर सके, spiritual, material, you know, emotional. आज हम बात करने वाले हैं काउस के बारे में, गौ माता के बारे में। और इस बारे में हमारे साथ बात करने के लिए जो महिला, जो विशेष स्त्री जुड़ने वाली हैं, वो कई बार हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। एकादशी जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मैंने दो बार उनसे बात की है, मुझे वो सौभाग्य प्राप्त हुआ और आज भी ये मेरा सौभाग्य ही है कि इतने अच्छे विषय पर भी मुझे उनसे बात करने का ये अवसर मिला है। आप सभी का ज्यादा समय नहीं लूंगी मैं, आप सभी के मध्य तालियों के साथ मैं आमंत्रित करना चाहती हूँ कृष्ण रूपा माता जी को।
Hare Krishna.
हरे कृष्ण माता जी, सादर प्रणाम। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना कीमती समय निकालकर हमारे दर्शकों के साथ जुड़कर इतने अच्छे विषय पर हमारा मार्गदर्शन करने का निर्णय लिया।
Thank you for inviting me. Thank you.
माता जी, आज का ये जो सेशन है जो गौ माता पर निर्भर है, तो इससे पहले कि हम फिलॉसफी के साथ आगे बढ़ें, मुझे ये बताइए, क्या आपने पर्सनली कभी गौ माता के साथ एसोसिएट किया है?
Before starting, नमो ब्राह्मणाय देवाय गो ब्राह्मणाय हिताय च जगत हिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। तो श्रील प्रभुपाद ने एक बार भगवान कृष्ण जो कह रहे हैं कि भगवान कृष्ण पर्सनली जो है इन काउस के साथ you know take care करते थे, और ये सौभाग्य मुझे भी प्राप्त हुआ है। जब भी मैं अ, अपनी नानी के यहाँ पे जाती थी तो वहाँ पे बहुत सारी गैयाएँ होती थी। एंड स्पेशली अगर आप देखो जहाँ से मैं आती हूँ गुजरात स्टेट से, अहमदाबाद से, तो वहाँ पे गुजरात में ना गायों का बहुत महत्व है। वो लोग गायों को बहुत अच्छी तरह से रिस्पेक्ट करते हैं, टेक केयर करते हैं और गायों को अपने एक घर के सदस्य की तरह ही मानते हैं। उनको ये नहीं लगता कि गाय कोई ना बाहर, अगर हमारे घर के बाहर रह रही है उसको हम लोग गुजराती में गाय का गोठा कहते हैं, तो Cow शेड जिसको बोलते हैं, तो वो ऐसे नहीं लगता है कि ये ये ना ये ये बाहर का कोई you know animal है, and they don't even treat you know that cow as an animal, अपने घर के सदस्य की तरह।
जी।
एंड Cow भी ऐसे रेसिप्रोकेट करती है। अगर गाय को पता चलता है कि घर में ये सदस्य बीमार है, तो गाय जाके वही घास खाएगी जिससे उस व्यक्ति की बीमारी ठीक हो जाएगी, एंड दूध पीते ही वो व्यक्ति ठीक हो जाता है। तो ये एक्चुअली गाय की विशेषता है कि गाय को भी प्रेम का आदान प्रदान करना आता है। जैसे अभी रिसेंटली मैं एक्चुअली एक हमारे एक डॉक्टर हैं यहाँ पे, आयुर्वेदिक डॉक्टर his grace Devaki Suta प्रभु, उनके उनके आयुर्वेदिक क्लिनिक में मैं गई थी, तो उनके पास भी बहुत सारी गाय है।
जी।
लेकिन जब मैं वहां पे गई थी ना, तो ये गाय जो थी, मैं जब रेसिप्रोकेट करने लगी तो वो नहीं कर रही थी क्योंकि मैं उनके लिए अनजान थी, वो थोड़ी डरी हुई भी थी और मैं कुछ खिलाने की कोशिश की तो उन्होंने नहीं खाया था क्योंकि मेरा उनके साथ कोई संबंध नहीं था।
कनेक्ट।
जब फर्स्ट टाइम मैं उनको देख रही, वो भी मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो उन्होंने मेरे हाथ से कुछ भी नहीं खाया।
जी।
फिर जब देवकी सुता प्रभु मुझसे बात करने लगे और उसके बाद मैं एक्चुअली एक रोटी और एक गुड़ थोड़ा लेके आई थी, तब हम लोग ने जब उसको खिलाया तब खाया, क्योंकि उसने देखा कि अच्छा मेरे जो मालिक हैं इनको जानते हैं, तो इस तरह से गाय ने रेसिप्रोकेट किया। तो गाय को जो है आ, समझ बहुत अच्छी तरह से है, गाय के पास बहुत भर भर के फीलिंग्स भी है। और इसलिए आप देखोगे कि जो गाय के अडर होते हैं ना, तो चार अडर होते हैं। वैसे तो उसके बछड़े के लिए दो अडर्स जो होते हैं ना, वो काफी होते हैं, लेकिन दूसरे दो अडर्स है वो मनुष्य के लिए दिए गए हैं। तो देखिए गाय की उदारता ये है कि दो तो अपने बछड़े के लिए उसके अडर्स है, स्तन है उसके, लेकिन दो एक्स्ट्रा है वो मनुष्य के लिए है। तो ये इसका जो बोलते हैं ना कि ये उसका उदार भाव है गाय का कि अच्छा मेरे लिए नहीं, मेरे बच्चों के लिए नहीं, नहीं लेकिन मेरे और जो जो मनुष्य जैसे पुत्र है उनके लिए भी। और इसलिए गाय को गौ माता इसलिए हम लोग कहते हैं कि गाय जो है हमेशा जो है देने के मूड में होती है। और कृष्ण भी भागवतम में कहते हैं कि मैं कैसे पूजा जा सकता हूँ कि जब आप गायों को कुछ घास खिलाओगे, कुछ अनाज खिलाओगे और आप जो है गायों की पूजा उसी तरह करोगे जैसे आप मेरी पूजा कर रहे हो। मतलब गायों की पूजा करना यानी कृष्ण की ही पूजा करना। और गौतमीय तंत्र में भी कहा गया है कि अगर आप गायों को है ना गले पे धीरे धीरे सहलाते हो और घास खिलाते हो और उसकी परिक्रमा करते हो, तो भगवान कृष्ण जो है वो बहुत प्रसन्न हो जाते हैं इस चीज को देख के, क्योंकि देखिए चा-, सात माताएं हैं, अदौ माता, गुरु पत्नी, ब्राह्मणी, राजपत्नी का। तो अदौ माता पहले कौन है? हमारी जो जन्म देने वाली माँ, फिर गुरु पत्नी जो गुरु की जो पत्नी होती है, फिर ब्राह्मणी, ब्राह्मण की जो पत्नी होती है, और राजपत्नी का, राजा की जो पत्नी होती है, फिर एक होती है जो गौ माता होती है, और एक जो होती है नर्स होती है, जो, अ, जो माता जो है, अ, हमें जो है, अ, अ, भरण पोषण करती है, जो नर्स होती है, जो हमारा भरण पोषण करती है, कभी लालन पालन करती है, और एक है, अ, पृथ्वी माता।
हम्म।
तो इन सात माताओं में गौ माता भी एक माता है। और ये जो गौ को माता का जो दर्जा दिया गया है वो सिर्फ यूँ ही नहीं दिया गया है। गौ माता में जो है 33 करोड़ देवी देवता उसमें विराजते हैं। और, अ, गौ माता के जो जितने भी आप देखोगे, अ, क्या कहते हैं, शरीर के जितने भी अंग है ना, वो equally all are important. And that is why, अ, गौ में भी जो है, गौ के हर एक जो अगर, अ, गोमूत्र देखिए या गोबर देखिए या दूध, दही, घी, हर एक में जो है अलग-अलग देवी देवताओं का वास है। जैसे गोबर में लक्ष्मी का वास है, या, अ, गोमूत्र में गंगा का वास है। जैसे हम जो है, अ, गंगा को किसी बॉटल में डालते हैं तो टिक के रहता है, उसी तरह जो है गोमूत्र जो है, अ, अगर हम सुबह का जो मॉर्निंग का फर्स्ट जब, अ, दूध निकालने का टाइम होता है ना, तब जब गाय जो, अ, यूरिनेट करती है तो वो फर्स्ट यूरिन जो है अगर हम कलेक्ट करते हैं तो वो बहुत ही एंटीसेप्टिक, एंटीटॉक्सिक और एंटीबायोटिक्स का काम करती है। और इसलिए जो है, अ, ये जो गोमूत्र है ना, इसकी क्वालिटी जो है ये हमेशा बरकरार रखती है, अपनी क्वालिटी कभी जो है लूज नहीं करता है। और इसलिए कहते हैं ना कि का-, गाय को हमें अपनी फैमिली मेंबर की तरह ही समझना चाहिए। इवन अगर आप देखिए भागवतम के 10वें स्कंद में भी कृष्णा जो है बहुत निजी रूप से गायों को, अ, घास चराने ले जाते। उनका मेन बिजनेस ही यही था, उनका सिर्फ पूरे दिन वो सिर्फ गायों के साथ ही रहती है, रहते थे। और जब, अ, गाय कभी भी, कभी कोई गाय जो है खो जाती थी या कोई इधर-उधर हो जाती थी, तो भगवान जो है तुरंत ही बांसुरी बजा के एक एक गाय को बुलाते थे। अब भगवान के पास 9 लाख गायें थी और हर एक का नाम उनको पता था कि ये 9 लाख गायों में हर एक का नाम, और हर एक के नाम से शाम को भगवान की बांसुरी पे हर एक गाय का नाम हुआ करता था। हे गंगे आजा, हे बांसुरी आजा, हे सुरभि आजा। इस तरह से भगवान जो है अपनी गायों को बुलाते थे। और कृष्णा को नाम दिया गया है गोविंद गोपाल। गोपाल यानी गायों को पालने वाले, और गोविंद मतलब क्या? गायों की इंद्रियों को संतुष्टि देने वाले। और कृष्णा जो है जितनी भी प्रकार की गाय है, हर एक गाय का जो है जो है पालन करते थे। और भागवतम में कहते थे कि जब पूतना भी जो है, पूतना का जब वध हुआ, कृष्ण ने पूतना का वध किया, तो जितनी भी गोपियां थी वो नन्हे शिशु कृष्ण को जो है उन्होंने क्या किया, उन्होंने गोमूत्र से उनका स्नान करवाया और फिर जो है तिलक भी जब लगाया तो गो गोबर से वो तिलक बनाया। और इसलिए कहते हैं ना गोरज, गोरज यानी गाय के जो जो चरण से निकली हुई जो रज है, वो रज जो है जब आकाश में उड़ती है तो फिर वो रज जो है वो तिलक के रूप में गोबर में मिक्स करके उनको लगाया था।
हम्म।
और ये एक्चुअली जो है गायों का इतना इम्पोर्टेंस यही है कि गाय, कहते हैं कि गाय जो है जितनी भी स्वर की जितनी भी एनर्जी है या ऊर्जा है, ये सारी एब्जॉर्ब करती है और फिर ये जो ऊर्जा है ये फिर मिट्टी में जो है वो मिल जाती है, ट्रांसफर हो जाती है। और फिर जो है ये जो रज है वो भी बहुत उसको ऊर्जा मिल जाती है।
हम्म।
और फिर जो है कृष्णा को इस गो रज से जो है नहलाया गया है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि गायों का जो है मेरी लाइफ में भी पर्सनली बहुत अच्छा इम्पोर्टेंस रहा है कि जब मैं वृंदावन में भी थी गायों को बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि मैं जहाँ पे पढ़ाई कर रही थी तो गौशाला बिल्कुल नज़दीक ही थी, तो उन गायों से बहुत जैसे कि ना एक अटैचमेंट सा हो गया, क्योंकि मैं जब जाती थी पढ़ने के लिए उस टाइम पे तो कुछ लेके जाती थी, रोटी और गुड़ लेके जाती थी।
ओह।
तो फर्स्ट टाइम तो मैं जब लेके गई तो एक ही रोटी और गुड़ लेके गई थी, लेकिन वहाँ पे तो बहुत सारी गाय आई थी। तो फिर है ना रोज़ लड्डू इस तरह से ना थोड़े लड्डू लड्डू बना के ले जाती थी। फिर बाद में मुझे ऐसे थोड़ा सा ना ओवरवेलमिंग जैसे लगा कि अरे रोज़ लड्डू बना के ले जाना कितना डिफिकल्ट है। तो वहाँ पे वो प्रभु जी बोले कि आप है ना लक्ष्मी भी दे सकते हो, हम यहाँ से लड्डू आपको बना के दे सकते हैं।
हम्म।
तो एवरी डे मेरा एक अफेयर हो गया था, इधर मॉर्निंग और इवनिंग मुझे गायों को खिलाने का बहुत मन हो गया था। एंड वो फोर फाइव मंथ्स जो मैं वृंदावन में रही, मुझे बहुत अटैचमेंट हो गया था उन गायों से। एंड इनफैक्ट जब मैं आती थी तो इमीडिएटली सारी गैयाएं जो थी इमीडिएटली आ जाती थी एकदम you know humming करके, अम्मा अम्मा करके। So this is this is a little of my experience with the cows. And yes, मेरी नानी के यहाँ पे भी नानी का एक काफ़ी रहा था कि भाई भगवान को भोग लगाने के बाद जो पहली रोटी जाएगी वो गाय को जाएगी। तो मैं पूछती थी कि गाय को क्यों हम रोटी खिलाते हैं, तो मेरी नानी कहती थी कि जब हम गाय को रोटी खिलाते हैं, एक ही रोटी चाहे वो गुड़ लगा के, तो जब गाय ना हमारे हाथ से जब रोटी खाती है तो गाय का जो सलाइवा होता है ना, उसको हम लोग गुजराती में लाड़ कहते हैं, जो सलाइवा होता है ना, तो अगर गाय का सलाइवा आपके हाथ पे गिरेगा, आपके जितने भी जो है मुसीबतें हो या कर्म हो या कोई भी आपके लाइफ में कुछ भी ना भयंकर कुछ होने वाला है, वो सारा मिट जाता है। ये है गाय का पावर। ये this is what my नानी है टोल। एंड फिर बाद में तो मैंने कुछ पढ़ा भी था गाँव के बारे में, तो वहां पे भी सेम स्टेटमेंट आया था शास्त्र में। अभी मुझे उसका सोर्स नहीं पता है, लेकिन कहते हैं कि यस, गाय की सिर्फ वो सलाइवा आपके हाथ पे गिरने से आपके सारे तारे चमकना शुरू हो जाते हैं।
हम्म।
This is the power. क्योंकि तैंतीस करोड़ देवी देवता गाय में वास कर रहे हैं, बस रहे हैं, तो आशीष तो दे ही रहे हैं हमें।
जी।
तो ये मेरा थोड़ा एक्सपीरियंस है गाय के बारे में।
माता जी, बहुत अच्छा लगा सुन के, कैसे आपने अपने एक्सपीरियंसेस के साथ हमें कहीं ना कहीं ये भी बताया कि भगवान कृष्ण के कितने इंटीमेट एक्सपीरियंसेस हुए हैं गौ माता के साथ। और आपने जो मेरा अगला प्रश्न होने वाला था, कहीं ना कहीं उसका उत्तर भी अपने इस इंट्रोडक्शन वाले फ्रेज में दे दिया। माता जी, I would like to tell you कि जब आज का टॉपिक मेरे पास आया कुछ दो तीन बजे दोपहर में, तो मैं इस टॉपिक पर चिंतन कर रही थी। और कई बार जब ऐसे एकदम आउटस्टैंडिंग टॉपिक्स आते हैं ना, तो मैं अपने कुछ फ्रेंड्स को भी उस बारे में बता देती हूँ और उनसे पूछती हूँ कि ये टॉपिक सुनने के बाद आपके मन में कौन सा प्रश्न आ रहा है। तो ऐसे कुछ विशेष विषयों के लिए मैं प्रश्नों की सूची पहले से बना के रखती हूँ कि लाइव के दौरान मुझसे कोई इंपॉर्टेंट सोचा हुआ प्रश्न मिस ना हो जाए। तो मेरे पास आज भी कुछ सात से आठ प्रश्न हैं जिन्हें कवर करने के बाद हम ऑडियंसेस के प्रश्न लेंगे।
तो पहला मेरा प्रश्न आपसे यही है माता जी कि why has the cow been called as गौ माता? आप हमें फिर से जरा विस्तार से बताइए कि इतने सारे जानवरों में केवल गौ को ही, गाय को ही गौ माता क्यों कहा जाता है? I would like to tell you, इससे पहले आपने ये कहा था कि जो Cow है वो बहुत अच्छी तरह से रेसिप्रोकेट करती है, फीलिंग्स से भरी हुई होती है। तो कहीं ना कहीं माता जी ये तो हर जानवर में पाया जाता है, हर एनिमल में पाया जाता है और दूध देने वाले भी बहुत सारे जानवर हैं, लेकिन केवल गाय ही क्यों? प्लीज बताइए।
देखिए, गाय की जो है ना मेन एक क्वालिटी होती है, मेन क्वालिटी ऑफ, जैसे हम कहते हैं गौ माता, तो मेन क्वालिटी मदर की क्या होती है कि उसका एक अनकंडीशनल लव होता है उसके बच्चों के लिए, राइट?
जी।
और उसके पास एक त्याग भी रहता है उसके बच्चों को मेंटेन करने के लिए। तो ये जो गौ माता है ना, उसके पास केवल प्रेम ही नहीं है अपने बच्चों के लिए, लेकिन उसके लिए प्रेम हर एक मनुष्य के लिए भी है, जितने भी जीवात्माएं हैं उनके लिए भी ये प्रेम है। और इसलिए जो है वो गौ माता कहलाती थी। क्यों? क्योंकि वो अपनी हेल्थ सैक्रिफाइस करती है, अपनी खुद की हेल्थ सैक्रिफाइस करती है, और जो है आ, वो बहुत लविंगली जो है आ, प्रेम देती है हमें। और आ, हम जो है इन रिटर्न जो है अगर उसको प्रेम देते हैं तो वो जो है अपना जीवन न्यौछावर कर देती है। जैसे माँ को अगर हम प्रेम देते हैं तो माँ क्या करती है, अपने बच्चे पे पूरा जीवन निछावर कर देती है। इनफैक्ट माँ का प्रेम जैसा अनकंडीशनल है ना, तो गौ माता का भी प्रेम अनकंडीशनल ही है। और इसलिए आप देखिए, जब गौ माता जो है, आ, क्योंकि गाय तो सात्विक है, अगर मान लो गाय जब गाय का जब जन्म होता है ना और अगर मृत्यु हो जाती है, तो गाय के मृत्यु के बाद उसको जो अगला जन्म मिलता है वो मनुष्य का मिलता है, क्योंकि गाय जो है सात्विक प्राणियों में आती है।
हम्म।
जैसे हम सतोगुण, तमोगुण और रजोगुण कहते हैं, तो कुछ प्राणी रजोगुण में आते हैं, तो कुछ प्राणी सतोगुण, तो गाय सतोगुण में आती है। और जब हमारा दिन शुरुआत होता है तो गाय पहले क्या कहती है, हम्मा अम्मा, है ना? तो ये जो ध्वनि है वो एक्चुअली वो ओमकार की ध्वनि है, वो हमारे लिए एक्चुअली एक वेकअप कॉल है। और ये क्या मतलब एक्चुअली जो गौ पालक लोग होते हैं उनके लिए एक्चुअली एक वेकअप कॉल है कि अभी चलो आप ना दूध निकालना शुरू करो। और फिर उसके जितने भी प्रोडक्ट्स है, चाहे दूध हो या फिर गोमूत्र हो, तो इनसे ना जो है पंचगव्य बनता है। क्योंकि जैसे ही कोई जो है ग्वाला जो है अगर दूध निकालता है और दूध निकालने तुरंत बाद ही ये पंचगव्य अगर जो है तीन तीन जो है चम्मच, तीन चम्मच दूध के, तीन चम्मच दही के, तीन चम्मच गोमूत्र के, तीन चम्मच जो है गोबर के और तीन चम्मच घी के, ये पांच हो गया पंचगव्य। तो ये जो पंचगव्य जो है वो एक्चुअली एक दिव्य बोलते हैं ना औषधि है किसी व्यक्ति को सेहतमंद जीने के लिए। क्योंकि पंचगव्य अगर कोई रोज पीता है सुबह सुबह में तो वो हमेशा सेहतमंद लाइफ।
हम्म।
इनफैक्ट ये जितने भी प्रोडक्ट्स है मैंने जो पंचगव्य के बताए हैं, गाय में इतना पावर है कि वो कैंसर भी क्योर कर सकती है और पैरालिटिक अटैक्स भी क्योर कर सकती है। मैंने एक्चुअली एक सेमिनार अटेंड किया था बहुत पहले गाय पे दिल्ली में, तो वहां पे वो बता रहे थे कि अगर किसी को बहुत महाबीमारी है कैंसर की,
हम्म।
आप गाय के साथ समय बिताओ, डेली गाय की सेवा करो, डेली दूध निकालो, गोबर निकालो या गोबर को साफ करो, गोबर के उपले बनाओ। जितना आप गाय के साथ एसोसिएट करोगे आपके, और जितना आप गाय को सहलाते हैं, मतलब गाय को सिर्फ सहलाना भी इतना एक बोलते ना मैजिकल टच उसका कहते हैं कि किसी को बीपी की बीमारी है, कोलेस्ट्रॉल की बीमारी है, हाई बीपी हो, लो बीपी हो, ये सारी जो है बीमारियां दूर हो जाती है गाय से।
हम्म।
लेकिन ये जो पंचगव्य जो मैं कह रही हूँ, ये ना तीस मिनट के अंदर ही आपको कंज्यूम करना है। ये हमारे एक्चुअली पूर्वजों ने ऐसे कहते हैं, क्योंकि ये जो पंचगव्य है ये हेल्थ पर्पसेस की वजह से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो अगर कोई एक स्पून इसका अगर कहते हैं ना कि, कि फिजिकल हेल्थ के लिए तो अच्छा भी है, लेकिन किसी को मेंटल भी प्रॉब्लम है, मानसिक स्ट्रेस है या मानसिक बीमारी भी है, तो कहते हैं कि वो जो है इन सारी बीमारी से छुटकारा पा सकता है और वो सौ साल तक जी सकता है।
हम्म।
अ, कहते हैं कि ये जो गाय की जो सींग है वो भी कहते हैं कि बहुत ही पावरफुल है। आयुर्वेदा एक्चुअली कहता है कि अलग-अलग गाय के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं अगर हम यूज़ करते हैं तो ये सारे मेडिसिन की तरह ही काम करते हैं। ऑफ कोर्स हमारे ऑडियंस में भी बहुत सारे लोगों को पता होगा कि गाय के पास जो है, एक गाय एक्चुअली जो है ना एक नेचुरल डॉक्टर की तरह है, जिसके पास स्वाभाविक ही बहुत सारे मेडिसिनल वैल्यूज है।
हम्म।
और हमारी जो देसी गाय है जो इस पृथ्वी पे है, तो उनके पास है ना एक सूर्य केतु नाड़ी होती है। और ये जो सूर्य केतु नाड़ी होती है ना, उसके एक्चुअली वो हम्प पे होती है, उसके पीठ पे होती है।
हम्म।
और ये जो सूर्य केतु नाड़ी है, ये क्या करती है, सूर्य की जो सोलर रेज उसके साथ है ना वो संपर्क में आती है और क्या उत्पन्न करती है, सोने के नमक उत्पन्न करती है गाय के शरीर में। अब ये जो सोने का जो नमक है वो एक्चुअली बहुत सारी हमारी बीमारियां जो है वो ठीक करने के लिए काम आती है। और ये जो सोने का नमक जो उत्पन्न होता है, ये गाय के दूध के अंदर प्रवेश करता है और दूसरे भी प्रोडक्ट जैसे गोबर भी है। और इसलिए जो है हमारे जो बोलते हैं ना पुराने जो शास्त्र है वो कहते हैं कि सूर्य नाड़ी जो है जितने भी हार्मफुल रेडिएशंस है वो सारे एब्जॉर्ब कर लेती है और पूरे जितने भी ये पूरा वातावरण है उसको क्या करती है, वो क्लीन कर देती है, साफ कर देती है। और ये जो नाड़ी है इसके माध्यम से जो है, जो गाय है ना, वो सूर्य की बहुत सारी अच्छी किरणें भी लेती है और जितने भी स्वर्ग में से भी जितने कॉन्स्टलेशंस है वो भी स्वीकार करती है। तो सिर्फ एक गाय की हमारे घर में उपस्थिति, ये हमारे आ, कैसे कहते हैं एनवायरनमेंट के लिए भी एक वरदान ही है और हमारे देश के लिए भी एक एक्चुअली वरदान है। सिर्फ हम गाय को टच करेंगे, उसकी सेवा करेंगे, वो सारी एनर्जी जो उसमें है वो ऑटोमेटिकली हमारे में ट्रांसफर हो जाएगी। जैसे ना एक कथा मुझे याद आती है कि कुछ साल पहले एक वृद्ध व्यक्ति था, पचास साल का था, सॉरी I am not वृद्ध व्यक्ति is not पचास साल, बट एक व्यक्ति था पचास साल का था और उसने कुछ पैसे लिए थे और वो जो है एक्चुअली गो सेवक था, मतलब वो गायों की सेवा करता था। तो वो नर्मदा नदी के न, नर्मदा नदी जो ना भरूच के वहाँ पे, तो वहाँ पे वो रह रहा था छोटी सी झोपड़ी में, और वो पूजा अर्चना ध्यान मेडिटेशन करता था। और उनके जो बच्चे हैं वो हर महीने उनको पाँच हजार दे देते थे, लेकिन उनको ये सब पैसे की इतनी ज़रूरत नहीं थी, तो वो क्या करते थे, कुछ पैसे जो है वो दान में दे देते थे। और उनकी जो झोपड़ी में ना कभी ताला नहीं लगा था, तो हर दोपहर को वो जो है एक गाय आती थी और वो गाय को, और वो गाय बिल्कुल 12 बजे आती थी उनके घर पे। और ये जो है, ये जो महाशय है, ये क्या करते थे, ये जो है हाथ से खाना बनाते थे और गाय को खिलाते थे, और रोटी सब्जी जो भी है, मतलब चावल वगैरह सब बाय। तो जैसे मैंने कहा कि हम लोग पहली रोटी गाय को खिलाते थे और भगवान को भोग लगाने के बाद, और फिर जो है ये जो है हर दोपहर को ये गाय बिल्कुल 12 बजे आ जाती थी और ये जो है उसको खिलाते थे। एक दिन क्या हुआ, उन्होंने जो है अपने जो पैसे थे उन्होंने अपने बेड के नीचे रख दिए थे और उन्होंने कुछ गिने नहीं थे वो पैसे, और फिर वो बाहर कहीं चले गए अपना काम करने के लिए। जब वो वापस आए तो देखा कि कुछ पैसे जो है वो कम है, लेकिन उन्हें लगा कि जाने दो क्या है, मुझे तो इतने इतने पैसे की ज़रूरत नहीं है, जो भी भगवान की इच्छा होगी देखा जाएगा। अगले दिन 9 बजे वो जो गाय है वो वहां पे दरवाजे पे पहुंच गई उनकी, उनकी कुटिया के, और गाय जो है वो बोले ना ऐसे लग रहा था कि कुछ धक्का दे रही है कि नहीं बीबी अभी तुम आप बाहर मत जाओ, आप अंदर ही रहो। वो इन, वो इंसान को कुछ समझ में आया ही नहीं कि क्यों ऐसे गाय कर रही है। उसके पास अ, दूसरा दरवाजा था तो चलो मैं दूसरे दरवाजे, लेकिन कहा दूसरे दरवाजे पे पहुंच गई और जाने नहीं दे रही थी। उसने रड, वो रोड ब्लॉक कर दिया था कि नहीं जाना है। अ, तो ये आदमी को ना थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ, उसको लगा कि शायद ना गाय को कुछ शायद भोजन चाहिए या कुछ खाना चाहिए। तो वो अंदर गए, कुछ फ्रूट लेके आए और फिर जो है आ, उन्होंने देखा कि खिड़की में से कोई एक चोर है, वो अपना हाथ अंदर डाल रहा है खिड़की से पैसे चुराने के लिए। तो अब देखिए ये कथा से क्या मतलब ना, ये गाय को भी समझ में आया था कि इस व्यक्ति की क्या जरूरत है, और गाय ने जो है उनको सुरक्षा प्रदान करने की कोशिश की। तो कईयों को लगता है कि ठीक है भाई कोइंसिडेंस भी हो सकता है, लेकिन आ, कहते हैं ना कि जो आ, जो गाय होती है ना वो बिल्कुल समझदार होती है और वो समझ जाती है। और इसलिए जो हम लोग कहते हैं ना कि जब हम आ, गाय हम जब हम गाय का दूध निकालते तो गो दो स्तन है, मैंने बताया पहले भी। तो जितने भी इंसान है, जितने भी जानवर है, चाहे वो कुत्ता हो, बिल्ली हो या सुअर हो, तो उनके पास सिर्फ दो ही अडर होते हैं और गाय के पास चार है। तो दो मनुष्य के लिए है और दो अपने बच्चों के लिए है। तो ये जो दो स्तन जो है ना, ये जो है ये दो स्तन इसलिए दिए गए हैं क्योंकि गाय का एक इमोशनल रिश्ता है मनुष्यों के साथ, और इसलिए जो है उसको गो माता कहा गया है। तो कोई बिल्कुल कहते हैं ना कि कोई रैंडम सिलेक्शन नहीं है कि गाय हमारी माता है, ये एक्चुअली उसके पास एक बहुत इमोशनल कनेक्शन है मनुष्य के साथ और इसलिए उसको गो माता कहा गया है।
बिल्कुल। माता जी, thank you so much कि आप हमें इतनी डिटेल में, जैसे मैंने कहा विस्तार से बताइए। निश्चित रूप से आपने जो बातें हमें गौ माता के बारे में बताई हैं, I will be very honest with you, मुझे इनमें से कुछ भी नहीं पता था। ये जो आपने इतनी अच्छी कथा बताई, मुझे तो बेस्ड ऑन ट्रू इवेंट्स लग रहा है। Is it like that?
अ, नहीं, ये जो कथा थी मैंने एक्चुअली डिवोटी से सुनी थी और वो डिवोटी ने कहीं पे सुनी थी, उसी भरूच शहर में ही सुनी थी, तो फिर उन्होंने सुनाई थी इस टाइम।
हम्म। पर बहुत अच्छा लगा माता जी आपसे सुन के, और जैसे-जैसे मैं ये सुन रही थी, मुझे अ, ऐसा महसूस हो रहा था कि how important it is, जैसे भगवान ने ये सृष्टि का निर्माण किया है और उन्होंने कितना सोच समझ कर सब कुछ किया है। अंत में आपने ऐसे कहा कि कोई रैंडम सिलेक्शन नहीं हुआ है, बहुत सोच और बुझ कर जो भी हुआ है वो हुआ है। और जो गौ माता है वो हम सभी के साथ, सभी मनुष्यों, सभी आपने कहा सभी जीवों के साथ इमोशनली कनेक्ट करती हैं, इसके लिए वो हमारी गौ माता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद माता जी। मेरा अगला प्रश्न आपसे ये है कि origin of cow, earliest mention of cow in our Vedas, ये सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है माता जी। मतलब हमारे जितने भी वेद शास्त्र हैं, इनमें गौ माता का वर्णन सबसे पहले कहाँ आता है?
तो आप देखिए, जब समुद्र मंथन हुआ था तो उस टाइम पे जब मंथन हुआ था तो वहां से एक्चुअली कामधेनु गाय का उत्पत्ति हुई थी। कामधेनु मतलब wish fulfilling you know cow.
जी।
और अ, ये जो गाय थी ना, वो किसको अर्पण की गई थी? वशिष्ठ मुनि को, जो भगवान श्री राम के गुरु है। तो वहां से एक्चुअली गाय की actually you know history start होती है। और फिर बाद में जो है कामधेनु जो है उसको एक्चुअली बेस्ट वेल्थ कहते हैं ना कि सबसे सबसे बेहतरीन जो है पूंजी जो दी गई थी मनुष्य को, वो गाय के रूप में दी गई थी। और इसलिए आप देखिए ना, भागवतम में भी इसका मेंशन है कि भगवान भगवत गीता के 18वें अध्याय के 44वें शायद श्लोक में कहते हैं कि कृषि गो रक्षाय वाणिज्य वैश्य कर्म स्वभा भावजन्म। और कह रहे कि परि परित्यागत्म कर्म सुदृश्य अपि स्वभावजम। तो कहते हैं कि ये जो कृषि जो गोरक्षा है, ये जितना भी मैंने ये कहते हैं कि अगर अगर गायों की रक्षा करनी है तो आप जब गायों की रक्षा करते हो तो एक्चुअली आप मेरी ही पूजा करते हो।
जी।
तो कई लोग कहते हैं कि जो है भक्ति का जो एक्चुअली जो कहते हैं ना कि भक्ति का कनेक्शन गायों के साथ कैसा है, कि भक्ति कल्चर क्यों बहुत बोलते हैं ना कि गाय गो रक्षा पे इतना क्यों स्ट्रेस करते हैं, तो उसके एक्चुअली बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, क्योंकि जो गाय है ना बहुत ही विनम्र प्राणी है, जो हमें बहुत सारे उपहार देती है, दूध है, दही है, और, और आप देखोगे कि भगवान ने भी जब वर्णाश्रम धर्म की जब स्थापना की थी तो उसमें एक्चुअली इसका में जो मेजर कंपोनेंट था वो Cow प्रोटेक्शन था।
हम्म। हम्म।
अ, क्योंकि जैसे भगवद गीता में भी भगवान कह रहे हैं ना कि Cow प्रोटेक्ट, जो जो गायों की रक्षा करते हैं, तो एक्चुअली ये प्राइम ड्यूटी है मनुष्य की कि गायों की रक्षा करे। और उपनिषदों में भी कहा गया है कि अ, जैसे उपनिषद में कहा गया है कि भगवान जो है वो गोपाल आनंद है, है ना। अ, गोपाल आनंद मतलब क्या, जो Cow को जो है वो मिल्क करते हैं, और जो अर्जुन है, जो अर्जुन है वो बछड़े की तरह ही है। और जितने भी जो है श्रोतागण है वो क्या कर रहे हैं, उस दूध को पी रहे हो। वो दूध क्या है, तो वो है गीता। गीता वो दूध है जिसके माध्यम से हर व्यक्ति जो है क्या पी रहा है, अमृत पी रहा है गीता के रूप में। और कह रहे हैं कि आ, गाय के रूप में मैं जो हूँ, मैं उत्पन्न हुआ हूँ, I have manifested in the form of Kamadhenu, जो हर एक व्यक्ति की इच्छा की पूर्ति कर रही, या सुरभि गाय के रूप में भी जो है मैं उत्पन्न हुआ हूँ। तो आप देखिए कि भगवान जो है वो गोपालन है, और जो जो अर्जुन है वो बछड़ा है, लेकिन वो दूध है, वो दूध जो भगवान अर्जुन को दे रहे वो क्या है, वो गीता है। तो गीता जो है वो गीता अमृतम क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अमृत कौन निकाल के दे रहा है, वो भगवान कृष्ण निकाल के दे रहे हैं उस अमृत को। और आप देखिए नंद महाराज की जो है नौ लाख गैयाएं थी, और कृष्णा जो है एक दिन जी इसकी भी एक्चुअली एक लीला है, बहुत मज़ेदार लीला मुझे अभी जस्ट स्ट्राइक हो रही है, मैं बता देती हूँ। एक दिन क्या हुआ कि कृष्णा ने माता यशोदा से कहा कि मैया मैया कल है ना मैं गया चराने नहीं जाने वाला हूँ। तो मैया कहती है क्यों क्यों लाला, कल क्यों नहीं गया चराने जाओगे? बोले जब तक मेरी गैयों के जो है चरण में चप्पल नहीं होगी या जूते नहीं होंगे, मैं भी जूते नहीं पहनूंगा, मैं जो हूँ मैं ऐसे ही नंगे पैर ही जाऊंगा। तो अब ये बात गैयों ने सुन ली कि अरे बाप रे, हमारे जो कृष्ण है उसके कितने कोमल कोमल चरण कमल है, और जो उस टाइम पे जो है कितने सारे कंकड़ पत्थर राहों में आएंगे और हमारे गोपाल को बहुत बुरी तरह से लगेंगे वो कंकड़ पत्थर। तो मैया बोली 9 लाख गायों के लिए 9 इंटू 4, क्योंकि 4 लेग्स है उनको, तो मुझे 36 लाख जूते बनाने पड़ेंगे। अब ये बात जब गयों ने सुनी, रातों रात ब्रज में वो फैल गए और जितने भी कंकड़ पत्थर थे वो है वो बिल्कुल स्मैश करने लगे, चूर चूर करने लगे। और इस तरह से जो आप ब्रज की रज जब देखोगे ना, तो जो ब्रज की रज है वो बिल्कुल सॉफ्ट है। तो गायों ने अपने पैरों से, ताकि जहां जहां कृष्ण अपने चरण रखे वहां वहां कृष्ण को जो है सिर्फ मुलायम बालू ही स्पर्श करे और कंकड़ पत्थर उनको चुभे नहीं। तो ये है डेडिकेशन गायों का। अगर कृष्ण गायों को प्रेम करते हैं तो सामने से गायें भी आदान प्रदान करती है। सोचो गायों में उस टाइम पे कैसी समझ है कि कृष्ण अभी कल से चप्पल नहीं पहनने वाले हैं, और फिर कैसे you know, और उनके हृदय में ये था कि कृष्ण के पैर में एक भी कंकड़ या एक भी कांटा अगर चुभेगा तो वो हमारे हृदय को चुभने वाला है, ये भाव था उनका। और इस वजह से रातों रात 9 लाख गायों ने फैलकर पूरे ब्रज की रज को बिल्कुल मुलायम और सॉफ्ट कर लिया था। तो ये थोड़ी एक्चुअली गाय की कथा है। और गाय की मैंने एक और भी कथा बताई थी कि भगवान कैसे बांसुरी बजा के हर एक गाय का नाम लेते हैं और पुकारते हैं।
नाम।
बिल्कुल पर्सनल रिलेशन है कृष्ण का गायों के साथ।
बहुत बहुत धन्यवाद माता जी। आप जब ये जूते वाली लीला के बारे में बात कर रही थी, तो मुझे यहाँ तक तो इसके इसकी जानकारी थी कि भगवान ने जूते पहनने से इनकार कर दिया था। पर बिल्कुल मैं इस बात से बिल्कुल वंचित नहीं थी कि उन 9 लाख गइयों ने सारे जो भी व्रज है उसमें जाके पर्सनली एक-एक कंकड़ को चूर-चूर कर दिया ताकि भगवान को कंकड़ ना लगे। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद माता जी। दोनों ही प्रश्नों का आपने बड़ी अच्छी तरह से उत्तर दिया है। ऑडियंसेस को भी मैं कहना चाहूंगी प्लीज आप अपने प्रश्नों को पोस्ट कीजिए। अभी हम मेरे प्रश्नों के बाद ही आपके प्रश्नों को लेना शुरू करेंगे। माता जी, मेरा तीसरा प्रश्न आपसे ये है, what are the mystical powers of cows? इस बारे में बहुत से लोग चर्चा करते रहते हैं। जैसे आपने ऑलरेडी हमें बताया कि 33 करोड़ देवी देवता का वास है और यदि गौ माता को कुछ खिलाते समय यदि उनका सलाइवा हाथ पे लग जाए तो हमारे जितने भी हमारे जीवन में यदि कोई बहुत बड़ी समस्या आने वाली है, कुछ बुरी घटनाएं घटने वाली हैं, वो सब धीरे-धीरे टलने लगती हैं। तो ऐसी क्या और भी कुछ पावर्स है, कुछ और भी शक्तियां हैं गौ माता के अंदर वास करने वाली?
देखिए, आयुर्वेदा के हिसाब से जो है मिस्टिकल पावर्स यानी क्या, काव के यूरिन में है ना वो त्रिदोष बैलेंस करती है। जितने भी हमारे त्रिदोष है, कफ, पित्त और वात, और जितना, क्योंकि उसके अंदर जितने भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारे बॉडी को रिप्लेनिश करते हैं।
हम्म।
और जितने भी, अ, अ, जितने भी डेंजरस केमिकल्स होते हैं हमारे शरीर में, वो भी प्योरीफाई हो जाते हैं काउ यूरिन से। तो ये एंटी टॉक्सिन की तरह काम करता है। और गाय के मूत्रों को एक्चुअली गोमूत्र को मेध्य कहते हैं और राध्य कहते हैं। राध्य मतलब क्या, मेध्य मतलब क्या, मेध मतलब हमारे ब्रेन को क्या करता है, शक्ति देता है। और हमारे हृदय, हृदय को भी क्या करता है, शक्ति देता है।
हम्म।
इसलिए जो गोमूत्र है वो हमारे हृदय को और हमारे ब्रेन को भी you know सुरक्षिता प्रदान करता है। जितने भी डैमेजेस होने हैं, या मेंटल टेंशन है, या अगर हमारे किसी अ, शरीर के कोई ऑर्गन्स है, कोई डिसऑर्डर है, किसी को लिवर का प्रॉब्लम है, किसी को किडनी का प्रॉब्लम है, या किसी को ब्रेन का प्रॉब्लम्स है, ये सारा गोमूत्र से बिल्कुल बिल्कुल दूर हो जाता है।
हम्म।
और जितने भी अ, अगर मान लो कोई बहुत भयानक मेडिसिन भी ले रहा है, एंटीबायोटिक्स भी अगर कोई ले रहा है ना, तो गोमूत्र मॉर्निंग मॉर्निंग में लेने से इसकी जितनी भी पॉइजनस इफेक्ट रहते हैं या उसकी जितनी भी रेसिड्यूज होते हैं उस मेडिसिन के, वो सारे जो है वो नष्ट हो जाते हैं गोमूत्र लेने से।
हम्म।
तो इवन अगर आप अ, गोबर को भी देखो तो गोबर में भी अगर आप देखो कि अगर अ, अगर कोई अ, कहते हैं ना अनाज की कमी है या पानी की कमी है या किसी स्वास्थ्य की कमी है, न्यूट्रिशन की कमी है, कोई गरीबी है, तो ये भी दूर कर देता है गोबर। और अ, आप देखिए कि अ, अ, अगर कोई जो जानवर है, अगर कोई ग्रो नहीं करता है, तो वो एक्चुअली क्या होता है, थोड़ा कभी-कभी है ना ग्रो करने के बाद थोड़ा you know वृद्ध हो जाती है ना गाय, तो फिर वो जो है ना दूध उत्पन्न नहीं करती है। लेकिन एक्चुअली लोगों को पता नहीं है कि अगर गाय वृद्ध होने के बाद भी दो पावरफुल चीजें तो दे ही रही है, एक है गोमूत्र और एक है गोबर। तो ये जो है ये बहुत ही एंटीसेप्टिक का काम करती है।
जी।
इनफैक्ट गोमूत्र है या गोबर है, ये तो फर्टिलाइजर का भी काम करते हैं।
हम्म।
सबसे सस्ता जो है ना फर्टिलाइजर है वो है अपना गोबर। और गोबर के पास भी अपनी antiseptic, anti radioactive, anti thermal, इतने सारे प्रॉपर्टीज होती है। आप देखिए पहले के ज़माने में मुझे याद है कि मेरी मम्मी के विलेज में एक बार हम गए थे तो सारा घर है ना जो है घर और जितनी भी दीवारें हैं वो गो गोबर से लीपी जाती थी। और जो है इसके माध्यम से एक्चुअली एक सुरक्षता भी प्रदान मिलती थी। अब देखिए अगर आप 1984 में एक भोपाल में जो है गैस लीक हुआ था, उसमें 2000 लोग जो है मारे गए थे। लेकिन जिनके घर गोबर से लीपे गए थे उनको कुछ भी नहीं हुआ, वो बिल्कुल सुरक्षित थे, सुरक्षित थे, रह रहे थे वहां पे उस टाइम पे। तो जब हम गोबर को जलाते हैं तो गोबर भी जब अभी कोरोना काल में भी ना हम लोग ने हमारे घर में बहुत सारा आ, कंडे लेके आए थे गोबर के, और आ, हम लोग ने जो है वो बहुत जलाए, दिन में एक दो बार जलाते थे, सुबह और शाम। तो ये क्यों जलाते थे हम लोग? क्योंकि जितना भी हमारा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो मेंटेन करता था, और जितने भी वायु में जितने भी कीटाणु थे वो उसको नष्ट कर देता था। और अ, अ, और अगर जैसे जैसे हम हवन यज्ञ भी करते हैं तो हवन में भी हम लोग क्या करते हैं कि घी घी की आहुति देते हैं और फिर गोबर के कंडे भी होते हैं। तो ये कहते हैं ना कि ये गोबर और घी ये क्या करते हैं कि हमारे वातावरण में जितना भी एसिड कंटेंट है पानी के अंदर, वो भी जो है उसको ट्रीटमेंट मिल जाती है। और जितना भी हम लोग जो है यज्ञ करते हैं, तो ये जो है हमारा जो ओजोन लेयर है इसको और मजबूत बनाता है। मतलब क्या, ओजोन लेयर पे एक परत लगा देता है, मतलब एक शील्ड जैसे लगा देता है, ताकि जितने भी हार्मफुल रेडिएशंस जो सूर्य की किरणों से आते हैं वो फिर धरती पर ना पहुंचे। तो इतना महत्व है गाय गोमूत्र से या गोबर से, ताकि ये जो हमारी जो ज़मीन भी है, अगर हम आ, कहते हैं ना कि कोई अगर कोई एक ज़मीन है जो अभी उपजाऊ नहीं हुई है, तो लेकिन आप सिर्फ गोमूत्र और गोबर से उसको अच्छी तरह से उसको ट्रीटमेंट दो, तो क्या होगा, वो ज़मीन अपने आप ही फिर से उपजाऊ हो जाएगी। जितने भी उसके न्यूट्रिएंट वैल्यूज है तो वो अच्छी तरह से फल फूल और सब्जियां और अच्छी तरह से उत्पन्न कर सकती है। और क्योंकि अभी देखिए बहुत सारे केमिकल फर्टिलाइजर्स लगाते हैं, तो जितने भी नेगेटिविटी है उस केमिकल फर्टिलाइजर्स में, तो ऑटोमेटिकली जो है वो दूर कर देती। तो आ, आ, कहते हैं ना निन्यानवे प्रतिशत जो है आ, कीटाणु जो है जो प्रकृति में है वो जो है उनको भी जो है बेनिफिट मिलता है उन, उनको भी। क्योंकि जैसे अगर आप देखिए इंसेक्टिसाइड्स जो होते हैं ना, वो कहाँ से वो लोग प्रिपेयर कर बनाते हैं, वो लोग बनाते हैं गोमूत्र से। और फिर जो है या तो फिर हम लोग कभी-कभी जो है छाछ भी डालते हैं हमारे खेतों में। अब क्योंकि छाछ जो जो है इससे क्या होता है ना कि जितने भी कीटाणु है जो अनाज को खा जाते हैं तो वो खाएंगे नहीं। और कहते हैं कि एक गाय जो है पांच एकड़ जमीन जो है उसको बिल्कुल आसानी से जो है फर्टिलाइज कर सकती है। और गोमूत्र जो है उसका वो दस एकड़ जमीन को बचा सकता है नाना प्रकार के कीटाणु से और जीव जंतुओं से। तो इसलिए जो है आप देखिए अफ्रीका में भी है ना बहुत चल रहा है ये कि वो लोग अपने जो है रण जो है वो फर्टाइल बना रहे हैं एक्चुअली गो गोबर से। और हमारा तो इंडिया तो है ही एक्चुअली नंबर वन एग्रीकल्चर में। तो हमारे इंडिया में भी जो है बहुत भारी मात्रा में जो है ये गाय का गोबर जो है इस्तेमाल होता है।
जी। हुँ।
और गाय का जो गोबर है ना वो बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन्स में भी इस्तेमाल होता है।
जी।
बहुत मतलब आ, अ, अ, अगर मान लो अ, किसी को कुछ बीमारी है तो उसको थोड़ा गाय का गोबर उसके अंदर मिक्स करके दे देते हैं, तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो अलग-अलग प्रकार के कहते हैं ना कि 16 अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है गाय के गोबर में, जो भयानक से भयानक कीटाणु जो है वो जो है वो मार सकता है। और अ, गोमूत्र में 24 ऐसे तत्व है जो हमारे अ, मिट्टी को अच्छी तरह से स्टोर कर सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से। और गाय के जो सींग है, गाय के सींग कहते हैं कि अ, गाय के सींग से भी एक्चुअली है ना, कहते हैं ना कि एक्चुअली एक वर्ड है उसको कहते हैं, क्या है वो वर्ड, सींग खड़। तो ये एक बहुत कहते हैं ना कि नाइट्रोजन और फास्फोरस को है ना बिल्कुल फिक्स्ड, क्योंकि अभी पेड़ पौधों को नाइट्रोजन लगता है अच्छी तरह से you know grow करने के लिए, तो नाइट्रोजन और फास्फोरस फिक्सेशन के लिए बहुत अच्छी तरह से जो है ये पावरफुल मैन्योर की तरह, खत की तरह काम करता है। और इसके अंदर अगर हम थोड़ा थोड़ा जरा, सॉरी मैं जरा साइंटिफिक इसमें चली गई, लेकिन अगर गाय के गोबर और घी और ये जो शहद है उसको किसी भी जो है ना गाय का जो कहते हैं ना जो सींग है, तो वो अगर अगर बोलते हैं ना भर देते हैं और फिर जो है उसको किसी खड्डे में डाल देते हैं, तो फिर वहां पे जो है वहां पे अगर कहीं पे पानी नहीं मिलता है या फर्टिलिटी की कोई कमी होती है ना, तो तुरंत ही वो जमीन जो है वो उपजाऊ हो जाती है, क्योंकि जितने भी जो भी उसको चाहिए, खत चाहिए, तो वो गाय के सींग से भी मिल जाता है। गाय के दूध से प्रोटीन्स तो मिलता ही मिलता है, और गाय का जो दूध है वो इम्यूनिटी बिल्डर है। अब आजकल है ना जितनी भी मदर्स है वो लोग ने एक्चुअली गाय का दूध नहीं देते अपने छोटे-छोटे शिशुओं को, वो भैंस का दूध देते हैं। गाय का दूध का महत्व क्या है कि जब कोई गाय का दूध पीता है तो हमारे जितनी भी जो भी नर्व्स होते हैं या जितने भी वेन्स एंड नर्व्स होते हैं वो उसको नरिश करते हैं, ताकि हम जो है आ, हमारी जितनी भी दिव्य बातें जो है भगवान की वो बहुत अच्छी तरह से हम समझ सकते हैं। You can understand the transcendental topics about the Lord very easily, क्योंकि दिमाग जो है वो जड़ नहीं है, दिमाग जो है अभी बोलते हैं ना कि ट्रांस वो रिसेप्टिव मोड में आ गया है। तो मिल्क जो है वो जो है एंटीबॉडीज का स्टिमुलेट करता है अपने, इसलिए फिर हमारा इम्यून सिस्टम भी बहुत अच्छी तरह से रहता है।
हम्म हम्म।
आप देखिए जितने भी लोग एच आई वी एड्स है या जिनको जो है ना प्रोलाइन रिच पेप्टाइड्स होते हैं या फिर ये साइटोकिन्स होते हैं या फिर बड़े भयंकर बीमारियां में भी सुने भी नहीं होंगे, लेकिन किसी को कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम है या किसी को फिर लिम्फोसाइटिस का प्रॉब्लम है, ये सारे जो है ना ये ये बहुत सारे डिफिकल्ट बीमारियां ये है ना गाय के दूध से ही actually completely you know you know remove हो जाता है। क्योंकि अ, अ, जो गाय के अंदर जितने भी बोलते हैं ना एंटी एजिंग भी तत्व होते हैं गाय के दूध में। और जो है हमारे जब शरीर के जो बोलते हैं ना कि नसों में जब ये जाता है तो हमारी स्किन को बहुत अच्छी तरह से वो बोलते हैं ना नरिश करता है। और इसलिए आप देखना अ, कई लोग जो है ना अ, अ, वो गाय के प्रोडक्ट में एक्चुअली एक क्रीम होता है तो वो अ, वो बेचते हैं और वो बहुत ही इफेक्टिव होता है, जहाँ पे आपको बाहर की कोई क्रीम्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आपकी स्किन बिल्कुल हेल्दी और यूथफुल लगेगी। क्योंकि अ, वो क्या करता है कि वो रीबिल्ड करता है ह्यूमन बॉडी को, एकदम फाउंडेशन लेवल पे वो रीबिल्ड करता है।
हम्म।
और इसलिए जो है गाय के जितने भी अलग-अलग बोलते हैं ना, this is you know कहते हैं ना कि uh, uh, it is, you know, it is like a boon to us. These are the mystical powers of the cow, which the cow is actually बोलते हैं ना भगवान का एक वरदान है मनुष्य के लिए। अगर भगवान ने मनुष्य को कोई बेस्ट गिफ्ट दिया है तो it is in the form of a cow, ये बेस्ट गिफ्ट दिया है।
बिल्कुल। माता जी, आपने ये लास्ट में जो सेंटेंस किया है, इससे हमारा पूरा सेशन ही इसमें वाइंड अप हो सकता है। आप जब मिस्टिकल पावर्स के बारे में बात कर रही थी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने किस तरह से इतने सारे एस्पेक्ट्स को कवर करने का इसमें प्रयास किया। आपने हमें बताया कि वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए कितना अच्छा है, हमारे हेल्थ के लिए कितना अच्छा है, हमारे अपीयरेंस के लिए कितना अच्छा है, हमारे लैंड के लिए कितना अच्छा है, उसके साइंटिफिक बेनिफिट्स कितने सारे हैं, मेडिसिनल हेल्थ बेनिफिट्स कितने सारे हैं। एंड विद दैट माता जी, आपने बहुत ही अच्छी तरह से मिस्टिकल पावर्स को कवर किया है। माता जी, ऑलरेडी हम सेशन के 53 मिनट्स को कवर कर चुके हैं, लेकिन ऑडियंस के भी लगभग 12 से 15 क्वेश्चंस आ चुके हैं और मेरे भी बहुत सारे क्वेश्चंस बाकी हैं।
हाँ।
इसके लिए मैं आपसे हाथ जोड़कर ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज आप अपने आंसर्स को थोड़ा शॉर्ट रखिए ताकि हम किसी का भी क्वेश्चन मिस ना करें।
Sure, sure,
माता जी। अ, यस।
sure, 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 definitely.
अगला प्रश्न मेरा आपसे ये है माता जी, how is cow like the earth? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमारी जो गौ माता है उनका भूमि देवी के साथ का कैसा रिश्ता है?
हम्म। तो जो गाय है ना वो हमारी सारी जरूरतों को पूरी करती है। जैसे पृथ्वी भी एक माता ही है, सात माताओं में से एक माता है, तो उसी तरह गाय भी जो है आ, हमारी सारी जरूरतों को पूरी करती है। तो आ, हम लोग बोलते हैं ना पृथ्वी माता, तो अगर अगर आप देखो भागवतम में भी जो है पृथ्वी जो है एक देवी है और कभी-कभी वो जो है वो गाय का भी रूप लेती है। जब उसने गाय का रूप कब लिया था, जब जब आपको याद है कि जब कंस ने बहुत हाहाकार मचा दिया था तो उसने गाय का रूप लेके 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 गई थी ब्रह्मा जी के पास और फिर उसने कृष्ण के साथ के सामने क्रंदन किया था और कृष्ण ने तब कहा था कि यस मैं प्रकट होऊंगा।
जी।
तो जब हम गाय को सम्मान देते हैं तो हम पृथ्वी माता को भी सम्मान देते हैं और इसलिए हमें जो है ये आदर सम्मान देना बहुत जरूरी पृथ्वी माता को भी। भगवत गीता में भी कहते हैं कि जो है गो रक्षाय, गो रक्षा करना बहुत जरूरी है ताकि जो ये पृथ्वी पे है ये जितनी भी समृद्धि है ये गाय की वजह से ये समृद्ध रहेगा। पहले आप देखोगे हमारा भारत देश जो है वो एक्चुअली एग्रीकल्चरल लैंड था, completely everybody was doing only agricultural.
जी।
अब जो है जब हम जो है एग्रीकल्चर कर रहे तो ऑफकोर्स हमारे पास गाय भी चाहिए और बैल भी चाहिए, दोनों की जरूरत होती है हमें। तो जब हम गाय की रक्षा करेंगे तो अपने आप ही माता, धरती माता की भी हम लोग अपने आप ही रक्षा कर रहे हैं कि धरती को भी जो कुछ भी चाहिए वो गाय से मिल रहा है। और इस तरह से इन दोनों का जो है वो बहुत ही क्लोज कनेक्शन है कि दोनों जो है क्लोजली कनेक्टेड है, दोनों एक दूसरे के पूरक है इन that way कि अ, जो धरती को चाहिए, धरती माता को जो चाहिए वो गाय प्रोवाइड करती है, जो गाय को चाहिए वो धरती प्रोवाइड करती है इन द फॉर्म ऑफ घास, घास देती है और पानी भी देती है और बहुत कुछ धरती माता देती है गाय के सस्टेनेंस के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म। माता जी, मैं कहूंगी कि ये जो आपने पॉइंट यहाँ पे रखा ना, ये सबसे ज्यादा माइंड ब्लोइंग था। मतलब अ, चीजें कितने हमारे आंखों के सामने हैं माता जी, लेकिन हम उन्हें देखते नहीं हैं या देखते हैं पर समझ नहीं पाते हैं, या यूं कहिए कि समझने का प्रयास ही नहीं करते हैं, हम उतना इम्पोर्टेंस ही नहीं देते। लेकिन आपने ऐसे बताया कि गौ माता और भूमि देवी, पृथ्वी माता, ये एक दूसरे की ही पूरक है, एक दूसरे की आवश्यकता एक दूसरे के लिए पूरी करती है।
हम्म।
Thank you so much माता जी। अगला प्रश्न मेरा आपसे ये है, How to identify Gir cow and its origin? अनुवाद कर देती हूँ जी, सॉरी मैं इसका अनुवाद कर देती हूँ कि जो गिर Cow है एक, जो गायों की स्पीशीज़ में एक ये ब्रीड है गिर, इनका हम रिकॉग्नाइज़ कैसे कर सकते हैं, इनकी पहचान कैसे कर सकते हैं?
अभी आप देखिए एक्चुअली ये जो गीर गाय है ना, गीर गाय आपको गोल्डन ब्राउन कलर की दिखाई देगी। और ये एक्चुअली इसका जो ओरिजिन है वो जूनागढ़ में जो काठियावाड़ है ना गुजरात में, वहाँ से जूनागढ़, भावनगर, राजकोट ना गुजरात साइड में।
जी।
और इस ब्रीड को एक्चुअली भोडाली भी कहते हैं और सूरती भी कहते हैं। सूरती यानी सूरत के साइड से भी है इसलिए, और काठियावाड़ी भी कहते हैं इस गाय के इसको। तो ये जितने भी गीर गाय है, ये जो है ना गीर गाय एक्चुअली क्यों इतने प्रख्यात है, ये प्रख्यात है अपनी सहनशीलता की वजह से कि हमारे आसपास जो भी एटमॉस्फेरिक माहौल है, जितना भी स्ट्रेसफुल कंडीशन है, तो उसके पास वो क्षमता होती है कि वो रेजिस्ट कर सके। जितने भी बीमारियाँ हैं या जितना कुछ भी हो रहा है आसपास में ना, तो ये एक्चुअली सहन कर सकती है। और इसी गीर गाय के जो बैल है, ये लोग जो है वो बिल्कुल बोलते ना कि दस हाथियों का बल रहता है कि कितना भी आप उनको लोड देंगे ना किसी भी जमीन पे, तो बहुत बहुत भारी मात्रा में वो लोड को जो है वो खींच कर तान कर ले जा सकते हैं आगे। तो गीर गाय का ऐसा था कि ये जो गीर गाय है ये ओरिजिनल गीर गाय है।
हम्म।
और ये जो है कुछ साल पहले जो है ये इवन जर्मनी में भी एंड you know Australia में भी and even what you say Africa में भी इनको एक्सपोर्ट किया था, बट अभी उसका एक्सपोर्ट बंद किया हुआ है। एंड अगर आपको अगर देखना है तो गिर गाँव इज
हम्म। हम्म। अगर अच्छी चीज में रुकावट ना हो तो उसका मजा नहीं आता। इस बात को हमारे सेशंस कई बार प्रूव कर चुके हैं और ये उन सेशंस में से एक है जहाँ भगवान शायद हमारा पेशेंस टेस्ट कर रहे हैं। कोई बात नहीं, माता जी जल्दी हमारे साथ वापस जुड़ेंगी। अब तक उन्होंने हमारे साथ जो बातें की हैं वो बहुत सारे लेवल्स पे बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है। उन्होंने कैसे विद इन 50 मिनट्स हमें गौ माता से रिलेटेड इतने सारे बेनिफिट्स गिना दिए हैं, हेल्थ को लेकर, हमारी स्किन को लेकर, एनवायरनमेंट को लेकर। उन्होंने कई बार एग्रीकल्चर को भी हाईलाइट किया कि कैसे गौ माता ने हमारे एग्रीकल्चरल के लिए भी कितनी सारी चीजें हमें प्रदान की हैं। माता जी सिर्फ गुडी गुडी बातें कर रही हैं, लेकिन मेरे मन में एक बात सच में इतनी देर से, इतनी जोर से चल रही है कि जब इतनी सारी बेनिफिट्स हमें गौ माता देती हैं, फिर भी इस देश के, इस दुनिया के कुछ भाग के कुछ लोग उनके मांस का सेवन करते हैं। लिटरली। ओके माता जी, thank you so much for coming back. बहुत सारे सेशंस में भगवान हमारा पेशेंस टेस्ट करते हैं, पर थैंक यू सो मच कि आप वापस आ गई। हाँ, आप हमें गीर गाय के बारे में कुछ बता रहे थे और आप कह रही थी कि उनका एक्सपोर्ट अब बंद हो गया है।
सो, ये जो गीर गाय है ना, ये वेरी वंडरफुली एक्चुअली कहते हैं ना कि uh, सारे जितने भी हमारे you know जितने भी न्यूट्रिएंट वैल्यूज हमें जो चाहिए फ्रॉम द मिल्क, ये सारे न्यूट्रिएंट वैल्यूज पर्सनली हमें ये गीर गाँव गिर गाय देती है in the form. And when we say that milk is like what do you say gold, तो गोल्ड की जो वैल्यूज होती है वो एक्चुअली उस मिल्क में मौजूद होती है, and that is why this Gir cow milk is very healthy for us.
Ji, thank you so much Mata ji, thank you so much. I must say Mata ji, आपने बहुत ज्यादा रिसर्च किया है हमारे इस एक सेशन के लिए, आपने बहुत ही ज्यादा काम किया है अपने ऊपर, अपने इस नॉलेज के ऊपर, and we are very grateful to you for that. Thank you so much. आपके हर उत्तर के साथ आपका वो रिसर्च झलक रहा है, कितने कॉन्फिडेंस के साथ आप कह रही हैं और कितने अश्योरेंस के साथ आप कह रही हैं। इसी के चलते मैं दर्शकों को ये बता दूं कि हमारे जो गेस्ट्स आते हैं वो केवल आपके लिए, केवल आपके लिए अपने दिन का, हालांकि सेशन में केवल एक डेढ़ घंटे बात करते हैं, लेकिन एक डेढ़ घंटे में क्या बात करनी है उसके तैयारी के लिए काफी घंटे जाते हैं। थैंक यू सो मच माता जी। मेरा अगला प्रश्न आपसे ये है, what are the duties that the Vedas prescribe for human beings towards the cow? ये मेरा आखिरी प्रश्न है, इसके बाद हम ऑडियंस का प्रश्न लेंगे। इसका मैं अनुवाद कर देती हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट है दर्शकों, पेन और पेपर निकाल के इसे नोट कर लीजिए। वेदास के हिसाब से, हमारे शास्त्रों के हिसाब से, जो गौ माता हमें इतनी सारी चीजें प्रदान करती हैं, उनके प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं?
ये बहुत you know महत्वपूर्ण प्रश्न आपने एक्चुअली पूछा है कि हम लोग गाय से सिर्फ ले रहे हैं, फिर हमें आदान प्रदान भी करना है ना। जैसे शास्त्र में कहते हैं कि प्रीति के लक्षण होते हैं, ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति भुंक्ते भोजायते षड्वीर भक्ति प्रसिद्धति। छह लक्षण होते हैं प्रीति के। तो आदान प्रदान ददाति प्रतिगृह्णाति, हम आदान प्रदान करेंगे तो वेदों में लिखा गया है कि मनुष्यों की जो है तीन ड्यूटीज होती है गाय के प्रति। एक है गो सेवा करना, गाय की सेवा करना, अच्छी तरह से उसका लालन पालन करना, उसकी देखभाल करना, उसको जो उसकी ज़रूरतें होती है, कभी बीमार है, कभी प्रेग्नेंट है, कभी वृद्ध हो गई है, तो उसकी उसी माध्यम से सेवा। जैसे हमारे घर में एक बच्चा है, हम उसका लालन पालन कैसे करते, उसी तरह। और दूसरा है गो पूजा, रोज गाय की पूजा करनी है। और तीसरा है गो रक्षा। गो रक्षा में जो है सिर्फ हमारी ही गाय की हमें रक्षा नहीं करनी है, जहां जहां पे जो है स्लॉटर हाउसेज है तो वहां पे भी जो है हमें जो है गायों की रक्षा करना बहुत ज़रूरी है। मान लो अगर हम गाय को अपनी माता स्वीकार करते हैं तो उसको जो मान सम्मान मिलना चाहिए, उसको जो प्रेम मिलना चाहिए, तो उस दिशा में हमें एक्चुअली जो है कार्य करने चाहिए। हमें उसको सारे खतरों से बचाना चाहिए। और अ, अ, कहते हैं ना शास्त्रों में तो सारे जितने भी राजा महाराजा है वो किसी भी बोलते हैं ना कीमत पर जो है अ, अपनी गायों को बचाते थे। अब आप देखिए जो भगवान रामचंद्र के वंश में जो है महाराज दिलीप आए थे, और उनका अगर आप कमिटमेंट सुनोगे गो रक्षा के लिए, तो एक बार जो है महाराज दिलीप जो है वो वन में गए थे और उन्होंने देखा कि एक बहुत ही भयानक सा शेर जो है उसने गाय को पकड़ लिया है और उसको खाने ही वाला है। तो ये जो ये जो राजा है उसने जो है जो लायन को चैलेंज किया कि देखो अगर तुमने इस गाय को जो है खा लिया तो मैं तुम्हें जो है मार दूंगा, तुम गाय को छोड़ दो। तो जो है जो शेर कह रहा है कि देखिए राजा, ये गाय तो मेरा भोजन है और आ, मेरे भोजन के लिए तो मुझे जानवरों को मारना ही पड़ेगा, और अगर मैंने इसको जाने दिया तो फिर मैं खाऊंगा क्या, मैं तो भूखा रह जाऊंगा। तो महाराज दिलीप ने ना दो क्षण के लिए सोचा और कहा कि ठीक है, तुम इस गाय को जाने दो और जो है अगर तुम्हारी भूख जो है तो वो मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा, मैं अपने आप को ही तुम्हें समर्पित कर देता, तुम मुझे खाना, मुझे खा लो, मेरे शरीर से जितना भी मांस तुम्हें खाना है वो खा लो। अब जैसे ही महाराज दिलीप ने शेर के सामने लेट गए, तुरंत ही जो है वो शेर और काव जो है उन्होंने अपना जो रूप है वो बदल दिया और एक पुरुष और स्त्री के रूप में आ गए थे। तो जो शेर था वो धर्म थे और जो गाय थी वो पृथ्वी माता थी। और ये जो दोनों है, ये जो है इस महाराज दिलीप की जो है वो क्या कर रहे थे, वो परीक्षा ले रहे थे। और इसलिए जो है गाय की सुरक्षा करना बहुत जरूरी है। गाय की पूजा, इनफैक्ट जितने भी शास्त्र है कहते हैं कि 33 करोड़ देवी देवता गाय में जो है उनका वास है। मतलब क्या, ये गाय का शरीर है वो एक दिव्य शरीर है, वो एकदम पावन शरीर है। और जितने भी हमारे पास मटेरियल बेनिफिट्स है हमें मिल जाएंगे गाय की एक्चुअली पूजा करने से। गरुड़ पुराण में तो एक्चुअली ऐसा भी कहा गया है कि किसी ने एक बार भी जो है गाय की पूजा की हुई है तो उसको जो है कभी भी नर्क का द्वार नहीं देखना पड़ेगा। और भगवान कृष्ण जो है, जो परम भगवान पुरुषोत्तम है, वो भी उन्होंने कितना महत्व दिया हुआ है गाय की पूजा करने का। गोवर्धन की लीला के समय में जब इंद्र ने हाहाकार मचा दिया था, तो इसलिए जो है गो पूजा करना। और आज भी आप देखना दिवाली के बिल्कुल अगले दिन पे ही हम लोग जो क्या करते हैं, गो पूजा करते हैं। और गाय की सेवा करना तो बहुत ही जरूरी है, क्योंकि भगवान स्वयं भी जो है वो गाय की सेवा करते थे, गायों को प्यार करते थे, गायों को बहुत प्यार से आदान प्रदान भी करते थे। क्योंकि गाय को जो है रोज क्या चाहिए एक्चुअली, खाना चाहिए, थोड़ा बोलते हैं ना छत चाहिए, और थोड़ी बहुत उसकी छोटी छोटी जरूरत होती है, बाकी और हमें कुछ नहीं करना होता गाय की सेवा करने के लिए। तो ये तीन आसान तरीके हैं जिसके माध्यम से जो है हम जो है गाय की सेवा कर सकते। अभी कोई पूछेगा मुझे कि हमारे घर में गाय नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, तो जहां पे गायों का पालन पोषण हो रहा है वहां वहां पे जाके उनको सपोर्ट कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप उनको जाके सपोर्ट करोगे तो उनको और बढ़ावा मिलेगा कि हम और गाय इकट्ठी करें और और गायों की सुरक्षता करें। और टाइम टू टाइम गो दान करना है, गायों को दान करना है। किसी के पास बहुत ज्यादा पैसे है तो पूरी एक गाय खरीद के दे सकता है मंदिर में, या जहां पे गायों का लालन पालन हो रहा है वहां पे दे सकता है। या कोई बूढ़ी गाय है, अब मुझे याद है मेरी एक सहेली है, उसके जो भैया जी है वो वृंदावन में है ना, जितनी भी बूढ़ी गाय है, जितनी भी बीमार गाय है, या जितनी भी अ, बोलते हैं ना इंजर्ड गाय है, जिनको ना कुछ शारीरिक तकलीफ है, तो उन सबको लेके आते हैं और उनको बिल्कुल प्यार प्यार से रखते हैं। तो आप ऐसे कॉजेज में भी आप सपोर्ट कर सकते हो, बीमार गाय है या बेचारी दुखी गाय है या उसको कुछ अ, बूढ़ी हो चुकी है, तो ऐसी गायों के लिए भी आप सपोर्ट कर सकते हैं। प्लस हम जितने भी Cow प्रोडक्ट्स हैं वो भी खरीद सकते हैं। जितना हम Cow प्रोडक्ट्स खरीदेंगे वो हमारी सेहत के लिए भी अच्छा है और हम Cow प्रोडक्ट्स को और बढ़ावा भी दे रहे हैं, ताकि और जित-, क्योंकि देखिए प्रो-, जहाँ पे, अ, डिमांड होगा वहीं पे सप्लाई होगा, और जहाँ पे सप्लाई है वहां पे डिमांड भी होगी, तो दोनों का बैलेंस रहना बहुत जरूरी है। और इसलिए जो है हमें जो है इन तीन तरीकों से जो है हम गाय की सेवा कर सकते हैं।
Thank you so much माता जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी के साथ माता जी मेरे प्रश्नों का जो सिलसिला है वो समाप्त होता है। हम ऑडियंस के प्रश्नों के सिलसिला को शुरू करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अगेन वही रिक्वेस्ट करना चाहूंगी। माता जी तकरीबन 14 क्वेश्चंस आ चुके हैं और मैं सच में नहीं चाहती कि किसी एक का भी प्रश्न मिस हो, क्योंकि क्या पता किसका प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट हो, हो सकता है कि मैंने कुछ मिस किया हो। इसके लिए अगेन मैं आपको रिमाइंड कराना चाहूंगी, let us keep it a rapid fire round माता जी।
या
रैपिड फायर से, अ, आप समझती हैं शायद।
परफेक्ट, परफेक्ट, या वन, वन और टू सेंटेंसेस में yes you wrap it up.
ji.
या
दर्शकों आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतने सारे प्रश्न दिए हैं। प्लीज आप ऐसे ही प्रश्नों को दिया करिए और हमें भी प्रेरित किया करिए। Can we have the first question please? Rajneesh Singh, बचपन से Cow की सेवा की, but none see any changes in my life, but I still continue. Ram Ram. Okay, तो मैं इनके प्रश्न के दूसरे हिस्से का अनुवाद कर देती हूँ। रजनीश जी कह रहे हैं कि उन्होंने बचपन से ही अपना समय गौ माता की सेवा में व्यतीत किया है, परंतु उनके जीवन में कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ, फिर भी उन्होंने गौ सेवा जारी रखी है। क्या कहेंगी मैम?
सो, अ, रजनीश जी, आप इसी तरह गौ सेवा करते रहिएगा, आपको जरूर एक नए दिन गौ माता और भगवान के आशीष मिलने ही वाले हैं। देखिए कम से कम हमारे पास खाना पीना एंड एवरीथिंग is there, उसके अलावा मे भी कुछ लग्जरीज नहीं होगी, that is a different thing, but आप गौ माता में प्लीज, अ, जो है अपनी श्रद्धा बनाए रखिए।
जी, thank you so much Rajneesh ji. Please गौ माता की सेवा करते रहिए। Thank you for joining. Please keep joining, please keep asking. Can we have the next question? Kuber, माता जी गौ माता को कष्ट देना पाप है, लेकिन विदेशों में या भारत में जो लोग गौ हत्या करते हैं उन्हें कोई दंड क्यों नहीं मिलता? हम्म,
अभी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है उन्होंने कुछ एक नया निकाला हुआ है, तो इन सबको दंड ज़रूर मिलने वाला है। और अगर, अगर देश में दंड नहीं मिलेगा, यमराज से दंड ज़रूर मिलने वाला है। तो ये कहीं जाने नहीं वाले हैं, इनको दंड पक्का मिलने वाला है।
जी, thank you so much Kuber ji, thank you so much Mata ji. Kuber ji please आप भी जरा गूगल कीजिए कि प्राइम मिनिस्टर द्वारा वो नया लॉ क्या है जो गौ माता को बड़ी अच्छी तरह से फेवर करता है। Thank you so much. Please देखते रहिए और प्रश्न पूछते रहिए। Can we have the next question? RD digital computer. Hare Krishna Mata ji, माता जी खेतों में काम करते समय बहुत सारे जीव का देहांत हो जाता है, ऐसे में मन बड़ा विचलित होता है, कृपया मार्गदर्शन करें।
अ, देखिए खेतों में जब है तो आप अनजाने में करो, जानबूझ के तो कर ही नहीं रहे हो। और अगर आप भगवान का नाम ले रहे हो तो उन सारे पापों से मुक्त हो जाओ, क्योंकि कुछ इंटेंशन से आप नहीं कर रहे हो, क्योंकि वो आपका प्रोफेशन है और आप कर रहे हो दूसरे जीवों को उद्धार करने के लिए आप ये कर रहे हो।
हम्म।
और भगवान भी अगर आप हरे कृष्ण महामंत्र कर रहे हो तो माफ कर देंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम जीवों की हत्या करते जाओ और हरे कृष्ण महामंत्र, ये पैरेलली नहीं चलेगा।
जी।
ये लॉ जो है ये इस पे अप्लाई नहीं करता है, लेकिन हाँ ये सूक्ष्म कीटाणु जो हम नहीं देख पा रहे उनकी हत्या हो रही है, तो इसमें जो है आपको माफी मिल जाएगी जब आप हरे कृष्ण महामंत्र कर रहे हो तब।
हम्म, हम्म, हम्म। तो डिजिटल कंप्यूटर जी, उम्मीद करती हूँ आप माता जी के उत्तर से संतुष्ट हैं। Thank you so much. Can we have the next question? Karishma. Hare Krishna Mata ji, my question is that I live in abroad. So when I serve the cows here, do I get the same benefit as Gaumata in India? हम्म, मैं इस प्रश्न का अनुवाद कर देती हूँ माता जी।
यस, यस। कहीं पे भी आप गौ सेवा कर रहे हो आपको सेम बेनिफिट मिलेगा। एनीवेयर आप कहीं पे भी करते हो आपको सेम बेनिफिट मिलेगा।
जी, तो करिश्मा जी, अ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ रह रही हैं। आपने प्रश्न में लिखा है कि आप अब्रॉड में रहती हैं, भारत से बाहर रह रही हैं और आपके मन में ये, ये अ, शंका है कि यदि आप जो बाहर गौ माता रहती हैं, यदि उनका आप उनकी सेवा करेंगे तो आपको वैसा ही फल मिलेगा या नहीं। निश्चिंत रहिए, भगवान हर जगह हैं और वो देख रहे हैं आपकी सेवा को। Please keep joining, please keep asking. Can we have the next question? Mandar Chitre. Hare Krishna, मेरा सवाल ये है कि क्या गौ माता का रंग भी विशेष मायने रखता है? मतलब सफेद या लाल रंग की गौ माता सपनों में दिखाई देना ज्यादा शुभ फल देने वाली होती है एवं काले रंग की गौ माता शुभ फल नहीं देती।
देखिए अ, रंग कोई मायने नहीं रखता है। गौ माता आपके सपने में आ रहे, यही सबसे बड़ा सौभाग्य है आपका। तो ज-, इसमें हम डिस्टिंग्विश नहीं कर रहे हैं। गौ माता गौ माता है और वो निष्पक्ष होके सबको प्रेम दे रही है।
हम्म।
तो अगर आपके सपने में कोई भी गाय आ रही है वो शुभ ही मानी जाएगी प्रभु जी, ठीक है ना?
<laughs> तो Mandar ji, no racism in cows. <laughs> रंगों का कुछ नहीं है। माता जी ने जैसे कहा कि गौ माता आपके सपने में आ रही है, वो बहुत बड़ी बात है। Thank you so much. Please keep joining, please keep asking. Next question please. Tejal Soni, Hare Krishna माता जी दंडवत प्रणाम। मेरा क्वेश्चन ये है, माता के कान में हम स्पिरिचुअल विश मांगते हैं तो क्या ये सही में पूरा होता है?
यस, सही में पूरा होता है। यस, क्योंकि वो डिवाइन है और अगर आप कुछ स्पिरिचुअल डिजायर मांग रहे हो तो जरूर आपकी पूरी होंगी।
माता जी आपने ऐसा कुछ तो मिस्टिकल पावर्स में नहीं बताया हमें गौ माता के बारे में।
हाँ, ये ये एक्चुअली <laughs> गौ माता का चमत्कार है कि कुछ भी अगर आप उसके कान में बोलते हो तो वो फुलफिल हो जाती, but only spiritual desires. Okay,
Right right, okay, thank you so much, thank you so much Tejal ji. Please keep joining, please keep asking. Next question Rajan, Hare Krishna माता जी दंडवत प्रणाम। भगवान ने मनुष्य योनि से पहले गाय माता को ही क्यों रखे?
क्योंकि गाय जो है वो सतोगुणी होती है और गाय जो है देने के मूड में होती है। बाकी बहुत सारे जो प्राणी है ना वो लेने के मूड में होते हैं या, या तो रजोगुण में होते हैं या तो तमोगुण में होते हैं। जैसे मान लो भालू है, भालू छह महीने सोता है, छह महीने तो वो तमोगुण में है। या अ, कबूतर देखो, कबूतर बिल्कुल रजोगुण में होता है। लेकिन गाय ऐसी है जो बिल्कुल सतोगुण में है और वो देने के मूड में होती है। अगर आप भगवत गीता के अठारहवें अध्याय में आप पढ़ोगे ना कि सतोगुण व्यक्ति के क्या-क्या लक्षण है, बहुत सारे लक्षण आपको गाय में मिलेंगे और इसलिए भगवान ने जो है मनुष्य से पहले गाय का जन्म दिया है लोगों को।
हम्म। Thank you so much माता जी, thank you so much Rajan ji. Please keep joining, please keep asking. उम्मीद करती हूँ कि आप माता जी के इस उत्तर से संतुष्ट हैं। माता जी ने भगवत गीता के 18वें अध्याय का वर्णन किया है, तो आप उसे अच्छे से पढ़िए तो आपका सारा शंका दूर हो जाएगा। Next question please. Anna, Hare Krishna माता जी, गए गाय तो भगवान की प्रिय है, तो आज के समय में उन्हें इतना कष्ट क्यों सहना पड़ रहा है?
क्योंकि कलयुग है और कलयुग के लक्षण ही यही है कि इंसान बहुत स्वार्थी बन जाता है। इंसान केवल अपने बारे में ही सोचता है और अपने परिवारजनों के बारे में नहीं ज़्यादा सोचता है और इसलिए गाय को बहुत कष्ट मिलता है।
हम्म।
तो साथ-साथ में ये है कि गाय जो है मैंने पहले भी बताया कि गाय एक्चुअली कष्ट सहन करने में नंबर 1 है। तो बेचारी वो सहन कर रही है, उसके पास टॉलरेंस पावर है और क्योंकि वो बोल नहीं सकती है तो उसको सहन करना ही है। और इसलिए फिर जो है गाय को बहुत कष्ट, इस कलयुग में एक्चुअली गायों को काफ़ी कष्ट दिया जाएगा, ये लिखा हुआ है शास्त्र में, गाय को काफ़ी कष्ट भोगना पड़ेगा, मनुष्य को भी भोगना पड़ेगा, लेकिन गायों को भी इक्वली भोगना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। अन्ना जी, the blame.
और इसलिए हमें गौ रक्षा करना बहुत जरूरी है। अब देखिए ना, एक एक्चुअली थे प्रभु जी, I don't know his name, वो तो तलवार लेके घूम रहे थे।
हम्म।
मैंने बहुत साल पहले सुना था ये, I think 10-12 साल पहले सुना था कि जो कोई भी गाय की हत्या करता है ना, वो जाके उनको उनकी हत्या कर देते थे। तो गौ हत्यारा के लिए वो उन्होंने तलवार उठाई थी, और जो जो गौ हत्या करेंगे वो उनकी हत्या करते जाते थे। मतलब, अ, वो सेमिनार में एक्चुअली उन्होंने बताया था कि मैं एक्चुअली गौ रक्षा के लिए बहुत, you know उत्साही हूँ एंड, अ, अ, मैंने प्रण लिया है, जो भी गौ हत्या करेगा मैं उसकी हत्या कर दूंगा।
हम्म, हम्म।
<laughs> इस तरह से।
Oh God. <laughs> चलिए, thank you so much Anna ji. Can we have the next question? Sandeep. माता जी, Cow को बासी रोटी देनी चाहिए, आज बनाए और कल दिए तो?
हाँ, very important question, thank you for asking this question Sandeep ji. गाय को कभी भी बासी रोटी नहीं खिलानी चाहिए, गाय को हमेशा ताज़ी रोटी ही खिलानी चाहिए। नहीं तो हम गाय को, जैसे हम बासी रोटी खाएंगे तो हम बीमार हो जाएंगे, तो उसी तरह गाय भी बीमार हो जाएगी।
हम्म।
गाय दूसरों का इलाज कर सकती है, लेकिन बेचारी गाय अपना इलाज खुद नहीं कर सकती है, ठीक है ना।
हम्म, हम्म। जी, thank you so much Sandeep ji. माता जी, हमारे भारत में तो कहीं ना कहीं ये ऐसे प्रथा ही हो जाती है कि अगर खाना कल का आज बच गया है तो उसे गौ माता को दे दो। आपने आज हमें इस जी जी बोलिए।
और रिस्पेक्ट नहीं है ना गाय को, रिस्पेक्ट ही नहीं है ना, we don't respect cows at all. हमें भी अभी भी वही लगता है कि ये एनिमल है, ये जानवर है। हमें लगता ही नहीं है कि ये एक्चुअली मेरी माँ है और माँ को कभी कोई बासी रोटी खिलाएगा क्या? तो ये थोड़ा ज़रा एडुकेशन का प्रॉब्लम है, थोड़ा एडुकेट हो जाएंगे तो लोग थोड़ा you know अच्छी तरह से बिहेव करने लगेंगे Cow के साथ।
जी। बिल्कुल, हम एडुकेट कर रहे हैं माता जी, आप आई हैं आज एडुकेट करने और आपने बहुत लोगों को एडुकेट किया है आज, इंक्लूडिंग मी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Next question please. Hare Krishna माता जी, गाय के साथ इतना अत्याचार हो रहा है जिसके कारण मार्केट से Cow प्रोडक्ट खरीदने का मन नहीं करता, ऐसे में भगवान को भोग कैसे लगाएं?
सी एक्चुअली जितने भी जो प्रोडक्ट्स है ना, अ, ये गाय गाय के प्रोडक्ट्स अगर हम लेते हैं तो वो अच्छे हैं, but what I feel is that cow products जो अभी बन रहे हैं वो एक्चुअली गाय के प्रोडक्ट से ही बन रहे हैं, ऐसे नहीं है कि नहीं बन रहे। सो, ये मेल मिलावट में भी अदर प्रोडक्ट्स में होती है, लेकिन गाय के प्रोडक्ट्स में मेल मिलावट आई डोंट थिंक सो होगा। तो काउ डंग काउ डंग है, है ना, काउ यूरिन काउ यूरिन है, तो उसके अंदर इतना मेल मिलावट मैंने नहीं देखा हुआ है अभी तक, at least with branded you know Ayurvedic products में। थोड़ा ब्रांडेड लेंगे तो उसमें थोड़ा मेल मिलावट नहीं मिलेगा। तो थोड़ा आपको थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा कि where I will get the best products.
हम्म।
थोड़े महंगे होंगे लेकिन आप खरीदिए। और इनफैक्ट मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि अगर कोई दूध भी बेच रहा है गाय का, तो थोड़ा महंगा बेच रहा है, लेकिन आप फिर भी गाय का दूध ही खरीदिए, ताकि आपके बच्चों को, आपको, सबको जो है वो न्यूट्रिएंट वैल्यूज मिले, जो एक्चुअली आजकल हमारे खान पान में नहीं मिलते हैं।
जी।
ठीक है ना प्रभु जी?
बिल्कुल। Thank you so much Vinab ji, आपने भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा। Please keep joining, please keep asking. Next question, Radhe Shyam Bhakti. Hare Krishna, दंडवत प्रणाम। क्या हमें जो मार्केट में पैकेट वाला मिल्क मिलता है वो हमें पीना चाहिए? मैंने सुना है कि पैकेट वाला मिल्क गौ माता को कष्ट देकर निकाला जाता है।
यस यस, काफी कष्ट देकर निकाला जाता है। तो आपको है ना अपने लोकल में आपको कोई गौशाला देखनी पड़ेगी और वहीं से दूध मंगवाना पड़ेगा। लेकिन मेरे घर के पीछे एक बहुत फैंटास्टिक गौशाला है जिसमें करीबन पचास साठ सिर्फ गीर गाय ही है। जितनी भी गाय है वो ब्राउन कलर की ही है सिर्फ स्ट्रिक्टली, और भक्ति है वो, तो उनकी भी वही सेवा है कि बहुत अच्छी तरह से हस्बैंड वाइफ गौ सेवा करते हैं और सारे कम्युनिटी को यहाँ पे वो मिल्क सप्लाई करते हैं।
हम्म, तो राधे श्याम जी, उम्मीद करती हूँ माता जी के उत्तर से आप संतुष्ट हैं। Please keep joining, please keep asking. Next question, Rajiv. Hare Krishna माता जी, हमने सुना है कि सीता माता जी ने काव को श्राप दिया था।
Rajiv ji, I am very sorry, मुझे इसका उत्तर नहीं पता है, मैंने नहीं सुना है एक्चुअली कहीं पे भी रामायण। रामायण में तो कम से कम इसका उल्लेख नहीं हुआ है। पूरी रामायण जब हम पढ़ते तो मैंने ये उल्लेख कहीं नहीं सुना है, तो इस क्वेश्चन का मेरे पास उत्तर नहीं है।
राजीव जी, हम आपके क्वेश्चन को डाउट नहीं कर रहे हैं, बट प्लीज थोड़ा सा रिसर्च, थोड़ा सा होमवर्क करके आप कल फिर आइए। कल भी लाइव शो होने वाला है और मैं ही उसकी होस्टिंग करने वाली हूँ, तो चाहे गेस्ट कोई भी हो, टॉपिक कोई भी हो, आई रिमेंबर योर नेम. आप प्लीज अपना रिसर्च करके कल वापस आइए। Thank you so much, also sorry for the inconvenience. Next question, जयंती, हरे कृष्ण माता जी दंडवत प्रणाम। क्या काव को जूठन खिला सकते हैं? बहुत सारे लोग काव को जूठन खिलाते हैं।
नहीं, नहीं खिलाना चाहिए, अ, बिल्कुल भी नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि गाय हमारी माता है और 33 करोड़ देवी देवता उसमें वास कर रहे हैं, तो इसलिए हमें कोई भी जूठन नहीं खिलाना चाहिए उनको।
बिल्कुल। जयंती जी, आपको माता जी ने अच्छा उत्तर दिया है। I am sure आप संतुष्ट हैं। Please keep joining, please keep asking. Next question, Amit, Hari बोल, क्या हम विदेशी गाय का दूध पी सकते हैं अगर देसी गाय का नहीं मिल रहा?
अब हमारे पास कोई you know सोल्यू हमारे पास कोई चारा ही नहीं है, क्योंकि अगर देसी गाय अवेलेबल नहीं है तो विदेशी गाय तो गाय तो गाय ही है। थोड़ा कम न्यूट्रिएंट वैल्यू मिलेगा, लेकिन आप बोलते हैं ना कि दूध कंज्यूम करने से भी आप गौ रक्षा ही कर रहे हो, वरना दूध कंज्यूम ही नहीं कोई करेगा तो फिर वो गाय पा, गाय पालेगा ही क्यों, राइट?
जी।
तो आप पी सकते हो प्रभु जी विदेशी गाय का भी दूध, अगर आपके पास देसी गाय का दूध नहीं मिल रहा है आपके एरिया में तो।
हम्म हम्म। Thank you so much Amit ji, उम्मीद करती हूँ आप संतुष्ट हैं। Please keep joining, please keep asking. Next question, Devashree, माता जी मैं घर के आसपास गाय को केला खिलाती हूँ, क्या वो एक सेवा है? देसी गाय नहीं है वहां।
आप गाय को जिस रूप में खिला रहे हो आप सेवा ही कर रहे हो। आपके आसपास अगर आपकी खुद की भी नहीं है, दूसरे की गायों को भी आप जाके खिला सकते हो, वो भी एक सेवा ही मानी गई है। गाय का स्पर्श करना, गाय को सिर्फ दर्शन करना, गाय को सहलाना, गाय को प्रणाम करना, गाय की परिक्रमा करना, ये सारा अपने आप में ही दिव्यता में परिवर्तन हो रहा है आपका।
वाह देवश्री जी, कांग्रेचुलेशंस टू यू, आप बहुत अच्छी सेवा कर रही हैं। Please keep joining, please keep asking. Next question, relax. Hare Krishna, is कन्यादान इक्वल टू गौदान? तो रिलैक्स जी पूछ रहे हैं, क्या कन्यादान गौदान के बराबर है?
अ, नहीं, दोनों दान अलग है, कन्यादान अलग है और गौदान अलग है। सो ये दोनों को मिक्स नहीं कर सकते हम लोग।
हम्म जी, thank you so much relax ji. Next question, Seema Verma, Mata ji, I live in Canada but there is no cows near my house, I can not do that seva, what should I do? तो सीमा जी कह रही हैं कि वो कनाडा में रहती हैं, लेकिन उनके घर के आसपास कोई गौ माता नहीं है, ऐसे में वो कैसे कोई सेवा कर सकती हैं?
हम्म। अ, आप देखिए बहुत सारी संस्थाएं हैं ऑनलाइन पे, इनफैक्ट अ, आप हमारी iskcon संस्था ही देखो, iskcon वृंदावन टाइप करना आपको मिलेगा। उनके वेबसाइट पे जाके आप उस you know गौशाला को सपोर्ट कर सकते हैं। वहाँ पे ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 300-350 काउज है, तो वहाँ पे आप कुछ लक्ष्मी देके उनको सपोर्ट कर सकते हो, और ताकि वहाँ पे भी बहुत अच्छी गाय है। आप कभी देखो यूट्यूब और इस्कॉन वृंदावन काउस, और आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छी तरह से उनकी वहाँ पे देखभाल हो रही है। तो आप जो है यूपीआई से आप उनको पे कर सकते हो, वहाँ पे अपना एवरी मंथ आप गो सेवा कर सकते हो वहाँ पे इस्कॉन वृंदावन में।
जी Seema ji, I am so happy for you कि आपकी सेवा भाव को तृप्त कर दिया है माता जी ने, आपको एक जरिया देके, एक द्वार खोल के आपके लिए कि आप इस माध्यम से गौ सेवा कर सकती हैं। Thank you so much. Please keep joining, please keep asking. With that, Mata ji, we have the last question of the session. Can we have the last question, please? Shekhar, Hare Krishna, Ekadashi को काव को रोटी खिला सकते हैं?
खिला सकते हैं वैसे Cow को, क्योंकि गाय एकादशी तो नहीं करती, गाय को तो अपना एक नॉर्मल भोजन चाहिए ही चाहिए होता है, तो आप खिला सकते हो गाय को,
हम्म हम्म हम्म। Thank you so
लेकिन ताज़ी रोटी, ताज़ी रोटी, बासी रोटी नहीं।
हाईलाइट कर लीजिए इसको प्रभु जी कि हमें गाय को, not just प्रभु जी, हमारे सारे दर्शक, हमने कई बार, ओके शेखर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, उम्मीद करती हूँ आप संतुष्ट हैं। तो माता जी इसी के साथ हमारा ये सेशन आपके साथ यहाँ समाप्त होता है। तो अगेन मैं पूरे दर्शकों की ओर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। सबसे पहले कि आपने इस एक से डेढ़ घंटे के टॉक शो के लिए कितने घंटों का रिसर्च किया है, ये साफ-साफ हमें दिख रहा है, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you कि आपने इतने अच्छे विषय पर हमारे साथ बात करने का निर्णय लिया, इतने सारी डिटेल्स हमारे साथ शेयर की, इतने सारे लेवल्स पर आपने हमारी आंखें खोली और कैसे आपने हमें ये समझाया कि हमारे आजू-बाजू एक इतनी बड़ी हमारी अ, सुअवसर, सौभाग्य, जैसा आपने कहा कि भगवान का सबसे बड़ा वरदान है, लेकिन हम उसे देख के अनदेखा करते हैं। Thank you so much माता जी, हमें रियलाइज करवाने के लिए कि हम कितने ज्यादा लकी हैं।
Thank you for inviting me and I am very sorry for my elaborate answers, but मुझे ऐसा लगा कि पूरा इन्फॉर्मेशन देना ज़रूरी था, बट या नेक्स्ट टाइम I remember कि you know थोड़ा क्रिस्प रखूँ मेरे आंसर्स को।
No,
Thank you so much for inviting me.
thank you. Hare Krishna.
Hare Krishna.
दर्शकों आपका बहुत बहुत धन्यवाद अंत तक हमारे साथ इतनी संयमता के साथ बने रहने के लिए। आप सभी ने बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रश्न पूछे। आपके प्रश्नों में ये साफ झलक रहा था कि आपने जो भी सेशन में बात हुई है उसको सुना है, क्योंकि मेरा एक भी प्रश्न रिपीट नहीं हुआ। इसका मतलब मेरे प्रश्नों के अलावा आपके प्रश्न थे जिसको आपने पूछा। मैं बहुत ज्यादा सौभाग्यशाली मानती हूँ अपने आप को कि मुझे वो मीडियम बनने का अवसर मिलता है जहां मैं आपके प्रश्नों को गेस्ट तक लेकर जाती हूँ और गेस्ट के आंसर्स को आप तक लेकर आती हूँ। Thank you so much. Please आप अपने मित्रों, सगे संबंधियों, रिश्तेदारों को Hare Krsna TV के बारे में बताइए कैसे हम लाइव सेशंस को अरेंज करते हैं।
आपके लिए, आपके स्पिरिचुअल मटेरियल डाउट्स को क्लियर करने के लिए और कहीं ना कहीं हम आपके जीवन को आसान बनाने का अपना एक प्रयास कर रहे हैं और आपको प्रेरित कर रहे हैं कि आप कहीं ना कहीं से भक्ति करना शुरू कर दीजिए। प्लीज आप हमारे कमेंट्स में बताइए, क्या आप किसी विशेष टॉपिक पर कोई डिस्कशन चाहते हैं, क्या आप किसी विशेष व्यक्ति से कोई डिस्कशन चाहते हैं। देखते रहिए, पूछते रहिए Hare Krsna TV के लाइव सेशंस को। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।